नमस्कार, न्यूज हेडलाइंस में आपका स्वागत है। आज सुबह की ताज़ा खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। सीजी इलेक्शन 2023, पीएम मोदी आज छत्तीसगढ़ दौरे पर, कांकेर में करेंगे चुनावी सभा को संबोधित, योगी शाह भी आएंगे। पीएम मोदी नवंबर महीने में 15 दिनों के भीतर तीन बार छत्तीसगढ़ आ सकते हैं। वे 2 नवंबर को कांकेर में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद 7 नवंबर को सरगुजा के दौरे पर रह सकते हैं। बीजेपी भाजपा सीईसी की बैठक में राजस्थान तेलंगाना चुनाव के लिए उम्मीदवारों पर हुआ मंथन, आज जारी हो सकती है सूची। सूत्रों ने बताया कि दिल्ली स्थित भाजपा मुख्यालय में बुधवार को हुई पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में दोनों राज्यों के लिए शेष उम्मीदवारों के नामों को अंतिम रूप दे दिया गया है। In versus SL live streaming, Sri Lanka के खिलाफ जीत की हैट्रिक लगाने उतरेगा भारत, जाने फ्री में कब कहां देखें match. India versus Sri Lanka world cup 2023 live streaming telecast. Bharat का सफर इस विश्व कप में अब तक शानदार रहा है। उसने अपने सभी छह मैच जीते हैं और उसके खाते में बारह अंक है। टीम इंडिया जीत के इस क्रम को आगे बढ़ाने के लिए उतरेगी। उसने ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड को हराया है। दिल्ली प्रवर्तन निदेशालय आज करेगा केजरीवाल से पूछताछ, गिरफ्तारी की चर्चाओं से गरमाई दिल्ली की सियासत। ईडी ने सोमवार को आम आदमी पार्टी आप के राष्ट्रीय संयोजक को पूछताछ के लिए 2 नवंबर को तलब किया था। केजरीवाल को आज दिन में 11 बजे ईडी के दिल्ली स्थित कार्यालय में पेश होने के लिए कहा गया है। इस बीच केजरीवाल की गिरफ्तारी की चर्चाओं से दिल्ली की सियासत गर्मा गई है। एमपी इलेक्शन दाव पर दिग्गज शिवराज के अलावा तीन केंद्रीय मंत्री, चार सांसद और एक राष्ट्रीय महासचिव मैदान में। मध्य प्रदेश में चुनाव प्रचार अभी पूरी तरह परवान नहीं चढ़ा है और नतीजे भी एक माह दूर हैं। इसके बावजूद आम आदमी से लेकर विश्लेषक तक कयास लगाने में जुटे हैं कि भाजपा जीती तो सीएम शिवराज होंगे या कोई और। लेकिन राजधानी से दूर के इलाकों के वोटर बहसों में आगे की बात कर मनचाहे जवाब भी निकाल रहे हैं। इसराइल वो गाजा में फंसे लोगों का पहला जत्था मिस्र में दाखिल हुआ। इसराइल ने शरणार्थी कैंप पर फिर की बमबारी। गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि इसराइली हमले में गाजा में अब तक आठ हजार सात सौ छियानवे लोग मारे गए हैं। इनमें तीन हजार छह सौ अड़तालीस बच्चे शामिल हैं। इस बीच गाजा में फंसे हुए नागरिकों की निकासी का अभियान शुरू हो गया। एलोन मस्क मस्क का सोरोस पर हमला, कहा मानवता से नफरत करते हैं वामपंथी अरबपति, नष्ट कर रहे समाज का ताना-बाना। एलन मस्क का कहना है कि जॉर्ज सोरोस दिखाने के लिए मानवाधिकार और कथित प्रगतिशील गैरसरकारी संगठनों की मदद करते हैं, लेकिन असल में वे अपने लाभ के लिए लोगों का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। आपको याद करवा दें, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तमिलनाडु, अनुसूचित जाति के दो युवकों के साथ अमानवीय व्यवहार, निर्वस्त्र कर किया पेशाब, छह आरोपी गिरफ्तार। पुलिस अधिकारियों ने कहा कि पीड़ितों की शिकायत के आधार पर आरोपियों के खिलाफ अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया। हाईकोर्ट के बड़े फैसले, 2005 के पहले चयनित कर्मचारियों को पुरानी पेंशन, विशिष्ट बीटीसी 2004 बैच को किया बाहर। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 1 अप्रैल 2005 के पहले चयनित लेखपालों के लिए पुरानी पेंशन योजना बहाल कर दी है। गाजा वो युद्ध खत्म करने के लिए इसराइल और फलस्तीन के लिए दो राष्ट्र समाधान की जरूरत, पोप फ्रांसिस का बयान। एक साक्षात्कार में पोप फ्रांसिस ने कहा कि इसराइल और फलस्तीन दो लोगों की तरह है जिन्हें एक साथ रहना है। इसके लिए बुद्धिमान समाधान है दो देश, इसराइल और फलस्तीन। सीबीआईसी फ्लैट मालिकों से ज्यादा बिजली शुल्क वसूला तो देना होगा 18% जीएसटी, सीबीआईसी का डेवलपर को निर्देश। सीबीआईसी के मुताबिक यदि डिस्कॉम से खरीदकर महंगी बिजली बेच रहे हैं तो जीएसटी देना होगा। वहीं अगर विशुद्ध एजेंट के रूप में बिजली दे रहे हैं तो उसे आपूर्ति नहीं माना जाएगा। गाजा वो पैसों के लिए हमास ही ले रहा बच्चों की जान, आतंकी संगठन के संस्थापक के बेटे का विस्फोटक खुलासा। आतंकी संगठन हमास के संस्थापक शेख हसन यूसुफ के बेटे मोसाब हसन यूसुफ ने विस्फोटक खुलासा करते हुए कहा है कि हमास ही फलस्तीनी बच्चों के खून का प्यासा है। एक ब्रिटिश पत्रकार को दिए साक्षात्कार में मोसाब ने कहा कि हमास पैसों के लिए बच्चों की जान लेता है। लोकसभा चुनाव, अखिलेश का ऐलान, गठबंधन होने पर भी यूपी की पैंसठ सीटों पर लड़ेगी सपा, बाकी सीटें सहयोगियों के लिए। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी 80 सीटों पर भाजपा को हराने की तैयारी करें। अन्य दलों से गठबंधन होने की स्थिति में भी सपा खुद पैंसठ सीटों पर चुनाव लड़ेगी।
हरियाणा, आज करनाल आएंगे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, अंत्योदय महासम्मेलन को करेंगे संबोधित। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दशहरा ग्राउंड में अंत्योदय महासम्मेलन को संबोधित करेंगे। सीएम भी शिरकत करेंगे। सम्मेलन में करीब 40 से पचास हजार विभिन्न योजनाओं के लाभार्थियों को बुलाया गया है। आपको याद करवा दें, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। पाकिस्तान, अशांत बलूचिस्तान में पाक सुरक्षा बलों का ऑपरेशन जारी, मुठभेड़ में छह आतंकवादी ढेर। पाक सेना ने एक बयान में कहा कि मारे गए आतंकवादियों के पास से भारी मात्रा में हथियार, गोला बारूद और विस्फोटक बरामद हुए हैं। सभी सुरक्षा बलों के खिलाफ आतंकवादी गतिविधियों और निर्दोष नागरिकों की लक्षित हत्या।